दोस्तों, आज हम बताएँगे कि रितिक रोशन और सुजैन का तलाक क्यों हुआ था। दोस्तों, ऐसे ही रोचक वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। बॉलीवुड में अपनी सबसे विशिष्ट ख्याति रखने वाले रितिक रोशन आज किसी भी पहचान के मोहताज नहीं है। उन्होंने अपने जीवन में सफलता के उच्चतम स्तर को छुआ है। बेहतरीन कलाकारी और एक्शन के अलावा रितिक रोशन अपने बेहतरीन डांस के लिए भी जाने जाते हैं। ऋतिक हैंडसम भी इतने हैं कि लाखों लड़कियों ने उन्हें पाने के सपने देखे हैं। 48 वर्षीय रितिक रोशन आज दो बच्चों के पिता है, लेकिन फिर भी उनका क्रेज किसी 20 से 25 वर्ष के नौजवान जैसा है। अगर हम बात करें कि जिस रितिक रोशन को पाने के लिए लाखों लोग तरसते रहे, आखिर उनकी प्रेम कहानी अर्थात उनका शादीशुदा जीवन असफल क्यों रहा? यह बात साफ़ ज़ाहिर है कि शायद ही ऐसी कोई लड़की होगी जो रितिक रोशन को ना पाना चाहती होगी तो क्यों आखिर उनकी पूर्व पत्नी सुजैन और उनके बीच में तलाक हुआ। जानकारी के लिए बता दें कि रितिक रोशन ने सन 2000 में अपनी प्रेमिका सुजैन खान से शादी की थी और उनके दो बेटे हुए थे, जिसके बाद सन 2014 में दोनों अलग हो गए। अलग भी कुछ ऐसे हुए कि इन दोनों का तलाक भारत का सबसे महँगा तलाक बनकर उभरा। रितिक रोशन ने अपनी पत्नी सुजैन खान को तलाक के दौरान लगभग 300 करोड़ रुपए दिए थे। इनके तलाक की सबसे बड़ी वजह रितिक रोशन की पत्नी सुजैन खान का अर्जुन रामपाल के साथ संबंध होना है। अर्जुन रामपाल के साथ सुजैन की करीबियाँ इस रिश्ते में दरार पैदा की थी। तलाक की दूसरी बड़ी वजह मैक्सिको की अभिनेत्री और मॉडल बारबारा मोरी हैं। बारबारा मोरी रितिक रोशन के साथ काइट्स फ़िल्म में अभिनय कर चुकी है। तभी से इनके बीच अफेयर की अफवाहें आती रहीं। कहा तो यह भी जाता है कि ऋतिक और बारबारा फ़िल्म के काफ़ी समय बाद तक एक दूसरे से मिलते रहे। सुजैन खान की ट्यूनिंग अपने सास और ससुर से न होना भी तलाक की एक बड़ी वजह है। ऐसा माना जाता है कि ऋतिक हमेशा ही अपने माँ बाप के ज़्यादा करीबी रहे हैं। तलाक की एक और वजह ऋतिक के करियर में सुजैन को शामिल न करना रहा है। ऋतिक सफलता और असफलता कहीं भी सुजैन की भागीदारी को लेकर ऋतिक कभी चर्चा नहीं करते। आमतौर बॉलीवुड के अभिनेता ऐसा किया करते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।